Hi guys, let's start etiquettes and courtesies. Etiquettes और courtesies का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है शिष्टाचार। अक्सर हम अपने बच्चों को अच्छी अच्छी चीज़ें सिखाते हैं जिसे हम हिंदी में कहते हैं शिष्टाचार, तमीज, अदब, सलीका या आवभगत। तो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। Let's start. तकल्लुफ मत कीजिए। जैसे हम किसी को अक्सर कहते हैं कि आप ज़्यादा परेशान मत हो, हम कर लेंगे, लेकिन कई जने कहते हैं नहीं नहीं कोई बात नहीं, हम आपकी हेल्प कर देते हैं। तो उसे इंग्लिश में कैसे कहेंगे? उसे कहेंगे डोंट बी फॉर्मल। और repeat, don't be formal. Next, इतना काफी है। अक्सर हम किसी के घर खाने जाते हैं, खाना खाने कोई हमें बुलाता है लंच के लिए, डिनर के लिए, ठीक है, या ब्रेकफास्ट के लिए, तो हम थोड़े से शाई फील करते हैं, शर्मिंदा होते हैं, तो हम कहते हैं इतना काफी है। तो उसे क्या कहेंगे? It's enough. आप अपने बच्चों को सिखाइए अच्छी अच्छी चीजें। अक्सर हम दूसरों को कहते हैं आप क्यों तकलीफ करते हैं, मैं कर लूंगा। तो इसे कैसे कहेंगे इंग्लिश में? Please don't bother. I repeat, please don't bother. ठीक है। नेक्स्ट, मैंने पेट भर के खाना खा लिया है। अगर हम किसी के घर खाने के लिए जाते हैं लंच या डिनर के लिए, तो हम उन्हें बोलते हैं मैंने भर पेट या मैंने पेट भर के खाना खा लिया है। So how we will speak this sentence in English? I have taken my fill. I have taken my fill. Next, अब अक्सर अगर हमें कोई परोस रहा होता है या हमें कुछ सर्व कर रहा होता है, हम कहते हैं बस ठीक है इतना बहुत है। वो कहेंगे इसमें तकलीफ की कोई, इसमें कोई तकलीफ नहीं है या इसमें कोई तकलीफ की बात नहीं है। तो क्या कहेंगे इसे इंग्लिश में? No trouble at all. No trouble at all. Next, आप मेरी फिक्र मत कीजिए। अक्सर हमारे पेरेंट्स हमारी टेंशन लेते हैं या हमारे फ्रेंड्स कहते हैं कि ध्यान से जाना, ठीक है, तो हम उन्हें कैसे बोलते हैं रिप्लाई करके? आप मेरी फिक्र मत कीजिए। It means आप मेरी चिंता मत कीजिए। Don't worry about me. So what we will say? We will say don't worry about me. Next, कृपया बुरा मत माने। अक्सर क्या होता है, कभी कोई मिसबिहेव कर देता है या कभी कुछ उल्टा बोल देता है कोई, तो हम कहते हैं यार प्लीज यार बुरा मत मानो, कृपया बुरा मत माने। बच्चा है, गलती हो जाती है, छोड़ दो, कोई बात नहीं, इट्स ओके। तो what we will say this, please don't mind, please don't mind. Next, अक्सर हम अपनी सलाह देना चाहते हैं, अगर हमसे कोई पूछता है तो, तो आप कहते हो मैं कुछ कहूं, मैं कुछ कहूं, may I say something? I repeat, may I say something?
Next, हम पर आपका बड़ा एहसान है। हमारे लिए अक्सर कोई छोटा सा भी काम कर देता है तो हम कहते हैं यार हम पर आपका बड़ा एहसान है। We are grateful to you. I repeat, we are grateful to you. Next, आपकी कृपा है। अक्सर हमसे हर कोई पूछता है अक्सर, और क्या हाल चाल है, क्या हाल है, ठीक है, बढ़िया। हम कहते हैं बस कृपा है आपकी। So nice of you, so nice of you, या इसे हम ऐसे भी कह सकते हैं so kind of you, so kind of you, like this. Next, मैं आपकी क्या सेवा करूं। अक्सर हमसे कोई मिलने आता है, हम किसी के घर जाते हैं, अगर हम किसी के घर जाते हैं तो कहते हैं और भाई क्या हाल है बताइए, कैसे सेवा करें आपकी, या फिर आपके पास कोई आता है तो आप कैसे कहते हैं मैं आपकी क्या सेवा करूं। How can I help you? I repeat, how can I help you, या how can I assist you, how can I assist you, like this. So guys, keep smiling, smiley face, हंसता हुआ चेहरा बहुत अच्छी वैल्यू देता है सभी के लिए, और हमारे लिए भी खुशियां जरूरी है, इसलिए हमें मुस्कुराते रहना चाहिए। See the next one, आपने इतना कष्ट क्यों किया। हमारे लिए अक्सर कहीं ना कहीं कोई ना कोई कभी ना भी कभी ना कभी कोई काम करता है, तो हम कहते हैं यार आपने इतना कष्ट क्यों किया, मैं ले आता। Why did you disturb yourself? How we will say this sentence in English? Why did you disturb yourself? या फिर why did you trouble yourself? Why did you trouble yourself? Please ये सेंटेंसेस बार-बार बोलते रहें, बार-बार यूटिलाइज करते रहें, बार-बार इसको प्रैक्टिस में लेके आए, तभी आपकी टंग पर अच्छे से सेट होंगे। ठीक है, सी द नेक्स्ट वन, थोड़ा और रुक जाइए। कोई हमारे घर रहने आता है during the summer vacation, whenever we go somewhere, even we stay somewhere, तो वो हमसे कहते हैं प्लीज थोड़ा और रुक जाइए। So how we will say this sentence in English? Please stay a little more, please stay a little more, या फिर इसे आप ऐसे भी कह सकते हैं please stay for some time, please stay for some time. Next, कभी आइए ना हमारे घर। हम अक्सर लोगों को इनवाइट करते हैं और लोग हमें इनवाइट करते हैं। क्या कहते हैं हम? कभी आइए ना हमारे घर। तो हम इसे इंग्लिश में कैसे कहेंगे? Please ever come to our home. I repeat, please ever come to our home, या फिर please do visit us in future, please do visit us in future, like this. See the next one, आराम से बैठिए। हमारे घर कोई आता है या हम किसी के घर जाते हैं तो हम कहते हैं यार अपना घर है, अपने घर की तरह समझो और आराम से बैठो। Please make yourself comfortable, please make yourself comfortable, या फिर हम इसे कह सकते हैं sit comfortably, sit comfortably like this. See the next one. माफ कीजिए, इसे तो कहेंगे एक्सक्यूज मी। माफ कीजिए इसे कहेंगे हम एक्सक्यूज मी। लेकिन कभी-कभी आप शर्मिंदा होते हैं या आपको बुरा लगता है, आप कहते हैं मैं क्षमा चाहता हूं या फिर मुझे खेद है, तो इसे हम सिंपल वे में क्या कहते हैं? I am sorry, I am sorry. Next, मैं आपकी सेवा में हाजिर हूं। I repeat, मैं आपकी सेवा में हाजिर हूं। इसे इंग्लिश में कैसे कहेंगे? I am your, I am at your service, I am at your service, या फिर इसे कहेंगे I am at your disposal, I am at your disposal, like this. Next, हम आपकी खातिरदारी अच्छे से नहीं कर पाए। अक्सर हमारे घर मेहमान आते हैं, जल्दबाजी में हमारे पास समय नहीं होता, या हम कुछ लाना भूल जाते हैं, या फिर मार्केट में नहीं मिलता, या हम किसी के घर जाते हैं तो वो भी अच्छे से नहीं कर पाते। तो अक्सर ये सेंटेंस हम यूज करते हैं, हम आपकी खातिरदारी अच्छे से नहीं कर पाए। We could not entertain you properly. I repeat, we could not entertain you properly. या फिर हम इसे ऐसे भी कहेंगे, we could not serve you better. We could not serve you better. Like this, you can sentence, you can use this sentence. Okay? Next, इसमें तकल्लुफ की कोई बात नहीं, बल्कि मुझे ऐसा करने में तो खुशी मिलती है। अक्सर हम देखते हैं दूसरे लोग जब हमारी हेल्प करते हैं या हम दूसरों की हेल्प करते हैं, तो ये सेंटेंस अक्सर आप यूज करते हैं, यानी कि हम सभी यूज करते हैं। तो इसे इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? इसमें तकल्लुफ की कोई बात नहीं, बल्कि ऐसा करने से तो मुझे खुशी मिलती है। No question of trouble. Even you can say this sentence like this, no question of problem. It's rather please me. It's rather please me. Next, आपकी अच्छी सलाह के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अक्सर हम किसी सलाह, किसी से सलाह मांगते हैं या कोई हमें सलाह देता है तो हम उन्हें कहते हैं thank you, thank you so much for your good advice, thank you, thank you so much for your good advice, या फिर sensible advice, sensible advice. Okay, see the next.
मैं आपके लिए क्या कर सकता हूं? मैं आपकी क्या सेवा करूं? हम किसी के पास हेल्प के लिए जाते हैं तो वो अक्सर हमसे हिंदी में बोलते हैं, या कोई हमारे पास हेल्प के लिए आता है, मैं आपके लिए क्या कर सकता हूं, मैं आपकी सेवा या मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूं, या आपकी सेवा कैसे करूं। ठीक है, तो ये सेंटेंसेस है, मैं आपकी क्या सेवा करूं, इसे आप बोलेंगे What can I do for you? I repeat, what can I do for you? Next, आपको परेशानी हुई इसके लिए मैं क्षमा चाहता हूं या मैं क्षमा चाहती हूं। Kindly excuse me for your trouble. Kindly excuse me for your trouble. Next, आपका बहुत बहुत धन्यवाद मुझे ध्यान से सुनने के लिए। जैसे कि मैं अभी आपको समझा रहा था, ये सेंटेंसेस बता रहा था, अगर आप भी कहीं अपना प्रेजेंटेशन देते हैं तो आप भी ये सेंटेंस इजीली यूज कर सकते हैं। Thank you so much for listening to me attentively and carefully. I repeat, thank you so much for listening to me attentively and carefully. So I hope कि आपको ये सारे सेंटेंसेस अच्छे से समझ आ गए हैं। तो प्लीज इसे बार बार पढ़े, सुने, देखें और अपनी डे टू डे लाइफ में प्रैक्टिस में लेकर आए, इसे यूज करें ताकि आप हैबिचुअल हो जाएं। So thank you so much once again and please video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें वीडियोस को। Thank you once again.